दोस्तों, Bollywood की हॉट अभिनेत्री दिशा पटानी अब 30 साल की हो चुकी है। 13 जून उन्नीस सौ बानवे को बरेली में जन्मी दिशा पटानी ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत साल 2015 में आई तेलुगु फिल्म लोफर से की थी और उसके अगले साल ही उन्हें एम एस धोनी की बायोपिक पर बनी फिल्म एम एस धोनी में काम करने का मौका मिला। वहीं दिशा पटानी का नाम टाइगर श्रॉफ के साथ काफ़ी लंबे समय से जुड़ा हुआ है। वैसे तो ये काफ़ी कम लोगों को पता है कि दिशा पटानी अपने शुरुआती दिनों में एक्टर पार्थ समथान के साथ रिलेशन में रह चुकी है, लेकिन इनका ये रिश्ता ज़्यादा दिनों तक नहीं चल सका। ये बात दिशा पटानी ने खुद अपने एक इंटरव्यू में बताई थी। बता दें कि दिशा पटानी और पार्थ समथान कसौटी ज़िंदगी के सीज़न टू में एक साथ नज़र आ चुके हैं। एक समय ऐसा था जब दिशा पटानी और पार्थ समथान ने एक दूसरे को डेट किया था। इसी दौरान दोनों ने फ्रेश फेस हैंड कंटेस्ट में हिस्सा लिया था। यहीं से दोनों के रिश्ते की शुरुआत हुई थी। ये कंटेस्ट जीतने के बाद दिशा पटानी बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी। इसका हिस्सा पार्थ भी थे। यहीं से दोनों के बीच की नज़दीकियां धीरे धीरे बढ़ने लगी। लगभग तीन सालों तक पार्थ और दिशा ने एक दूसरे को डेट किया। दोनों एक दूसरे से बेइंतहा मोहब्बत करते थे। दोनों को पार्टीज़ का बहुत शौक था। फिर अचानक से इनके बीच में दरार आना शुरू हो गई। उसके बाद इनका ब्रेकअप हो गया। आखिर ब्रेकअप क्यों हुआ, उसके बारे में जानकर आप भी चौंक जाएंगे। दरअसल सूत्रों के मुताबिक पता चला था कि पार्थ दिशा को चीट कर रहे थे। दिशा ने कई बार पार्थ को दूसरी लड़की के साथ रंगों हाथों पकड़ा था। इसके बाद उन्होंने रिलेशनशिप को यहीं ख़त्म करने में अपनी भलाई समझी। इसके अलावा विकास गुप्ता और पार्थ समथान को लेकर भी ये खबरें आ रही थी कि ये दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और जैसे ही दिशा को ये बात पता चली तो उन्होंने खुद को पार्थ से अलग कर लिया। ब्रेकअप के बाद दिशा पटानी काफ़ी दुखी हो गई थी, लेकिन फिर भी उन्होंने सारी बातें भुलाकर अपने करियर पर फोकस करना शुरू कर दिया। बताया जाता है कि पार्थ से ब्रेकअप होने के बाद दिशा की ज़िंदगी में टाइगर श्रॉफ की एंट्री हुई। दोनों लंबे समय से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। हालांकि अभी तक इन दोनों ने अपने रिश्ते को ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया है। वेल दोस्तों, इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।